नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक इकतीस बाय उनचालीस के House Plan की, जो कि हमने हमारे एक रांची झारखंड के क्लाइंट के लिए बनाया है। घर में क्या क्या रहेगा दोस्तों, ये मैं आपको प्लान के साथ ही समझाऊंगा। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों ये जो है एक जी प्लस वन के घर का प्लान है, यानी कि इसमें आपका ग्राउंड फ्लोर रहेगा और फर्स्ट फ्लोर रहेगा। इस वीडियो में हम क्या क्या देखने वाले हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसमें देखेंगे ग्राउंड फ्लोर का प्लान, फिर हम देखेंगे दोस्तों इसमें फर्स्ट फ्लोर का प्लान, फिर हम देखेंगे दोस्तों इसमें इस घर का कॉलम लेआउट कि कहाँ कहाँ पर इसमें कॉलम या पिलर आने वाले हैं, और एंड में दोस्तों हम देखेंगे इस घर का थ्री डी फ्रंट एलिवेशन। तो चलिए शुरुआत करते हैं ग्राउंड फ्लोर के प्लान के साथ में। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक बड़ा सा मेन गेट मिल जाता है, करीब नौ फीट चौड़ाई का। यहाँ से अंदर एंट्री करते ही आपको सबसे पहले मिलेगी एक यहाँ पे बड़ी सी पार्किंग, और पार्किंग का साइज़ है हमारा पंद्रह फीट पाँच इंच बाय बारह फीट। पार्किंग के पास में ही दोस्तों हमको एक स्टेयर रूम मिल जाता है, जहाँ से हमारी स्टेप्स जाएंगी फर्स्ट फ्लोर के लिए, और साइज़ है इसका तेरह फीट आठ इंच बाय सात फीट छः इंच। अब फ्रेंड्स पार्किंग से हमारे घर के अंदर एंट्री होती है। तो देखिए यहाँ पे हमको एक चार फीट का डोर मिलेगा अंदर जाने के लिए। अंदर एंट्री करते ही सबसे पहले आएगा हमारा लिविंग हॉल, जिसका साइज़ है हमारा सोलह फीट सात इंच बाय ग्यारह फीट सात इंच। लिविंग हॉल से दोस्तों एक एंट्री हमारी इस किचन में हो जाती है। किचन का साइज़ है हमारा सात फीट छः इंच बाय सात फीट चार इंच। इसी के पास में दोस्तों एक यूटिलिटी मिलता है हमको, साइज़ है तीन फीट छः इंच बाय सात फीट दस इंच। लिविंग हॉल से ही दोस्तों एक एंट्री होगी हमारी कॉमन टॉयलेट में, जिसका साइज़ है हमारा आठ फीट बाय चार फीट छः इंच। अब फ्रेंड्स हम पीछे की तरफ चलें थोड़ा सा प्लान में, तो देखिए इस तरफ हमारा मास्टर बेडरूम आ जाता है, साइज़ है बारह फीट नौ इंच बाय दस फीट छः इंच। इसी के साथ में एक अटैच टॉयलेट मिलेगा हमको, जिसका साइज़ है हमारा आठ फीट बाय तीन फीट नौ इंच। इस तरफ दोस्तों हमारा बेडरूम टू आता है। बेडरूम टू का साइज़ है हमारा ग्यारह फीट दस इंच बाय दस फीट छः इंच। दोनों बेडरूम में दोस्तों आप देख पा रहे हैं वार्डरोब और टीवी के लिए आपको प्रॉपर जगह मिल जाती है। इसी तरह से अगर बात करें लिविंग हॉल की, तो इसमें भी आपको टीवी यूनिट के लिए एक बढ़िया सी जगह मिल जाती है। दोस्तों इसमें थोड़ा सा सेटबैक हमने छोड़ा है, वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको। टोटल प्लॉट था हमारा इकतीस बाय उनचालीस का, जिसमें से साइड में डेढ़ फीट, इस तरफ भी डेढ़ फीट, इस तरफ भी डेढ़ फीट छोड़ा है, बाकी सामने पार्किंग वाला एरिया पूरा छूटा हुआ है। तो ये तो था दोस्तों हमारा इस घर का ग्राउंड फ्लोर का प्लान। अब चलते हैं और मैं दिखा देता हूँ आपको इस घर का फर्स्ट फ्लोर का प्लान। तो ये है दोस्तों इस घर का फर्स्ट फ्लोर का प्लान। देखिए जैसे ही हम स्टेयरकेस से ऊपर आते हैं, स्टेयर रूम का साइज़ तो मैंने आपको नीचे बता ही दिया, तेरह फीट आठ इंच बाय सात फीट छः इंच। स्टेयर रूम से जैसे ही हम बाहर निकलेंगे सबसे पहले हमको मिलेगी एक कवर्ड बालकनी, जिसका साइज़ है हमारा पंद्रह फीट पाँच इंच बाय सात फीट छः इंच। इसके बाद में फ्रेंड्स कवर्ड बालकनी से अंदर जाते ही एक बड़ा सा लिविंग हॉल मिलता है आपको यहाँ से अंदर जाते ही, जिसका साइज़ है हमारा सोलह फीट सात इंच बाय सोलह फीट पाँच इंच। इसी में दोस्तों हमने थोड़ा सा स्पेस बाहर निकाला है, जिसको यहाँ पे हमने पूजा स्पेस बना दिया है।
लिविंग हॉल से दोस्तों एक एंट्री होती है हमारी किचन में। किचन का साइज़ है हमारा ग्यारह फीट पाँच इंच बाय सात फीट चार इंच। इसी के साथ में एक छोटा सा छज्जा बाहर निकलेगा बालकनी टाइप का, जो कि दो फीट तीन इंच चौड़ा है। लिविंग एरिया से ही दोस्तों एक एंट्री हो जाएगी हमारी कॉमन टॉयलेट में, जिसमें आपका टॉयलेट सीट, शावर और वॉश बेसिन आपको अंदर ही मिल जाएगा। तो कॉमन टॉयलेट का साइज़ है हमारा आठ फीट बाय चार फीट छः इंच। फिर फ्रेंड्स पीछे की तरफ हम चलें तो हमारे दोनों बेडरूम आ जाते हैं। तो देखिए ये हमारा मास्टर बेडरूम साइज़ है बारह फीट नौ इंच बाय दस फीट छः इंच, जिसके साथ में आपको एक अटैच टॉयलेट भी मिल जाएगा। साइज़ है आठ फीट बाय तीन फीट नौ इंच। इसी के पास में दोस्तों हमारा बेडरूम टू आ जाता है। साइज़ है जिसका हमारे पास ग्यारह फीट दस इंच बाय दस फीट छः इंच। दोनों बेडरूम के साथ में फ्रेंड्स पीछे हमको वार्डरोब के लिए अलग से जगह मिल जाती है, जिससे कि वार्डरोब आपकी घर के बीच में निकली हुई नहीं दिखेगी। तो ये जगह भी हमने इसके लिए बाहर छोड़ दी है। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस घर को प्लान किया है। मैंने आपको इसका ग्राउंड फ्लोर का प्लान दिखा दिया, फर्स्ट फ्लोर का प्लान दिखा दिया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इस घर का कॉलम लेआउट। तो देखिए दोस्तों ये हमारा इस घर का कॉलम लेआउट। इसकी मैं आपको सारी डिटेल्स दूँ उससे पहले फ्रेंड्स आपके लिए एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन कि अगर आप भी अपने घर का कंस्ट्रक्शन अब करवा रहे हैं और अभी तक आपने प्लानिंग और डिज़ाइनिंग नहीं करवाई है तो दोस्तों आप लोग हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारी कंपनी पूरे इंडिया में प्लानिंग और डिज़ाइनिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करती है। स्क्रीन पर मैंने आपको हमारी सारी डिटेल्स दे दी है, कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। हमारे चार्जेस जो कि आप देख पा रहे होंगे मार्केट से बहुत ही ज़्यादा मिनिमम है, वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप लोग इन्हीं चार्जेस में दोस्तों घर बैठे-बैठे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेहतरीन क्वालिटी के हाउस डिज़ाइंस हमसे करवा सकते हैं, वो भी अपनी पसंद से, जिस तरह से आप चाहते हैं, जो आपके रिक्वायरमेंट है, जैसे कि जितने बेडरूम आपको चाहिए, टॉयलेट अटैच या कॉमन, सीढ़ियाँ अंदर से या बाहर से, जिस तरह का भी आप अपना घर बनाना चाहते हैं वो डिटेल आप हमको समझा के उस तरह की प्लानिंग और डिज़ाइनिंग हमसे करवा सकते हैं, वो भी बिल्कुल नॉमिनल रेट में। तो दोस्तों आप लोग जब भी चाहें इस नंबर पर हमसे कांटेक्ट कर लीजिए और अपने घर की प्लानिंग और डिज़ाइनिंग करवा लीजिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हमारे वीडियो में। तो देखिए फ्रेंड्स ये है हमारा इस घर का कॉलम लेआउट। कितने कॉलम आ रहे हैं देखेंगे हम इस घर में। तो देखिए फ्रेंड्स ये जो बाउंड्री वॉल थी इस घर की, जहाँ पे मैं मार्क लगा रहा हूँ, ये पहले से बनी हुई है, सिर्फ ये सामने वाली बाउंड्री वॉल इसमें बनना बाकी थी, तो हमने उसी के हिसाब से कॉलम भी दिए हैं। तो देखिए इसमें दोस्तों जी प्लस वन के हिसाब से हमने इस बिल्डिंग को प्लान किया है। तो कॉलम साइज़ जो हमने लिया है वो लिया है इसमें नौ बाय बारह का। और कितने कॉलम आ रहे हैं आप देख सकते हैं। कॉलम की पोजीशन सबसे पहले तो आप देख सकते हैं घर में कहाँ कहाँ आ रहे हैं। अब कितने कॉलम आ रहे हैं तो देखिए यहाँ से सी वन से स्टार्ट है और सी फोर्टीन पे ख़त्म है, मतलब चौदह कॉलम आ रहे हैं हमारे पास नौ बाय बारह के। एक कॉलम आपको छोटा सा और यहाँ पे दिख रहा होगा सी ज़ीरो, ठीक है। ये दोस्तों अगर आप नहीं भी देंगे तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये सिर्फ इसलिए दिया है क्योंकि ये चौदह कॉलम हो रहे थे और जो क्लाइंट थे उनको ओड नंबर में कॉलम चाहिए थे, ठीक है, इवन नंबर में कॉलम नहीं चाहिए थे। तो चौदह ये और एक हमने ये नौ बाय नौ का कॉलम यहाँ बीच में दे दिया, तो चौदह प्लस एक हमारे पंद्रह कॉलम हो गए जो कि ओड नंबर में हो जाते हैं।
अब फ्रेंड्स, इस घर का हमने ग्राउंड फ्लोर का प्लान भी देख लिया, फर्स्ट फ्लोर का प्लान भी देख लिया, हमने इसका कॉलम लेआउट भी देख लिया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसका शानदार सा थ्री डी फ्रंट एलिवेशन। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा इस घर का थ्री डी फ्रंट एलिवेशन। ज़्यादा इसको कॉम्प्लेक्स नहीं किया हमने, फिर भी काफ़ी मॉडर्न लुक हमने इसको दिया है। आप देख सकते हैं ये हमारा पार्किंग वाली जगह हो गई, ये ऊपर बालकनी हो गई, ये बाकी तो ऊपर पूरा टेरेस है। यहाँ पे हमने एक पैरागोला दिया है यहाँ पे। उसके बाद में फ्रेंड्स ये तीनों हमारी सामने की विंडो हो गई। विंडो के सामने इस तरह की एक ग्रिल हो जाएगी पूरी, जो कि इसके लुक को और भी ज़्यादा एनहांस कर रही है। ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है ये वाला पूरा, ये हमारा स्टेयरकेस रूम हो जाता है और ये ऊपर उसकी ममटी हो जाती है। इसका एक व्यू और दिखा देता हूँ दोस्तों मैं आपको। तो देखिए दोस्तों, ये हमने थोड़ा सा नीचे से व्यू लिया है, इसका कितना शानदार एलिवेशन दिख रहा है। सारी सीलिंग लाइट्स वगैरह इसमें आपको नज़र आ जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा इकतीस बाय उनचालीस का House Plan, जिसका मैंने आपको ग्राउंड फ्लोर का प्लान, फर्स्ट फ्लोर का प्लान, कॉलम लेआउट और थ्री डी फ्रंट एलिवेशन सब कुछ दिखा दिया। उम्मीद करता हूँ आपको ये प्लान ज़रूर पसंद आया होगा। बाकी आपको कैसा लगा है मुझको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और जिस भी आपके फ्रेंड या रिलेटिव को इसकी ज़रूरत हो उसके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई ऐसा वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। बहुत ही जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.